दोस्तों, कारपोरेट सेक्टर में खुले व्यापार की नीति के तहत बहुत सी देसी विदेशी कंपनियाँ भारत में बिजनेस कर रही हैं या फ्यूचर में बिजनेस करने पर विचार कर रही हैं। कंपनियों को कानूनी उल्लंघन पर लाखों करोड़ों का जुर्माना भरना पड़ सकता है। ऐसे में इंडियन लॉज के आधार पर कार्य करने और लीगल केसेस को हैंडल करने के लिए कंपनियाँ कारपोरेट लायर्स को बहुत अच्छी सैलरी पर हायर कर रही हैं। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में लीगल फील्ड की most trending job corporate lawyer से related scope, future, work, eligibility और सैलरी के साथ साथ यह भी बताएँगे कि कार्पोरेट लायर की जॉब कहां और कैसे मिलेगी। तो दोस्तों, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए वीडियो को पूरा देखें और ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, कारपोरेट सेक्टर में वकीलों की मांग काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। इस सेक्टर में मांग केवल सीनियर पोजीशन पर ही नहीं बल्कि एंट्री लेवल पर भी तेज़ी से बढ़ी है। इसलिए corporate law में करियर बनाने की चाहत रखने वालों के लिए कारपोरेट सेक्टर काफ़ी अच्छा करियर विकल्प हो सकता है। तो दोस्तों, इस फील्ड में फ्यूचर काफ़ी ब्राइट नज़र आता है क्योंकि आने वाले समय में बिजनेस और कारपोरेट सेक्टर में काफ़ी वृद्धि हो रही है। नए नए ऑर्गेनाइजेशंस ओपन हो रहे हैं। इसके लिए उन्हें कानूनी सलाहकार की ज़रूरत तो होगी ही। ऐसे में कार्पोरेट लायर के लिए फ्यूचर काफ़ी संभावनाओं से भरा हुआ है। तो दोस्तों, कार्पोरेट लायर का कार्य अपने क्लाइंट्स की कानूनी तौर पर कारोबार करने में हेल्प करना है। कार्पोरेट लायर की मुख्य जिम्मेदारी नई फर्म्स को शुरुआत के लिए शुरुआती दस्तावेज तैयार करना और इसके साथ ये कंपनियों को कानूनी सलाह भी प्रदान करते हैं। इस तरह कार्पोरेट लायर कारपोरेशंस को कानूनी नियम, अधिकारों और सीमाओं के बारे में सलाह देते हैं और बिजनेस करने में उनकी मदद करते हैं। इसके अलावा कार्पोरेट लायर सरकारी विभाग और संस्थाओं के द्वारा बनाए गए नियम और कायदे, कानून की भी जानकारी रखते हैं, जिससे कि वे अपनी कंपनियों और कारपोरेशंस के हित में कानूनी तरीके से इन नए नए नियमों के मुताबिक समय पर सही बदलाव करने की भी सलाह देते हैं। तो दोस्तों, अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें कि आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए कार्पोरेट लायर बनने के लिए, तो corporate law के फील्ड में करियर बनाने के लिए कैंडिडेट को टेन प्लस टू पास होना जरूरी है। इसके बाद आप पाँच वर्षीय B A L L B या फिर B A L L B जो B B A L L B course है उसमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किया है तो आप ग्रेजुएशन के बाद तीन वर्षीय LLB कोर्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, LLB कोर्स के बाद आप corporate law में डिप्लोमा, पीजी डिप्लोमा या फिर कारपोरेट में LLM कोर्स कर सकते हैं।
इसके बाद आप कार्पोरेट लायर के तौर पर करियर की शुरुआत कर सकते हैं। परंतु ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आप LLB के बाद corporate law में LLM या फिर डिप्लोमा या पीजी डिप्लोमा corporate law में ही करें। आप डायरेक्ट LLB के बाद भी corporate law में करियर बना सकते हैं। इसके लिए आपको किसी कार्पोरेट लायर के अंडर में रहकर कार्य की प्रकृति के बारे में सीखना और समझना होगा। तो दोस्तों, अगर हम सैलरी की बात करें तो जिस तरह से कारपोरेट सेक्टर में तेज़ी से ग्रोथ हो रही है, इसी कारपोरेट सेक्टर में हो रही तेज़ी ग्रोथ के कारण कार्पोरेट लायर की डिमांड भी काफ़ी बढ़ गई है। कई विदेशी कंपनियों के इंडिया में आ जाने से इस फील्ड में सैलरी सेगमेंट में काफ़ी इजाफा हुआ है। एंट्री लेवल पर इस फील्ड में 20 से पच्चीस हज़ार आसानी से मिल जाता है और कुछ सालों का एक्सपीरियंस होने के बाद साठ हज़ार से एक लाख की सैलरी आप आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करें कि कार्पोरेट लायर को जॉब कैसे मिलेगी, तो यहाँ देखेंगे दोस्तों कि कार्पोरेट लायर को वर्क कंपनियों के लिए ही करना होता है, परंतु कॉरपोरेट फील्ड में कोई भी कंपनी किसी इंडिविजुअल पर्सन को हायर नहीं करती है। लगभग सभी कंपनीज किसी न किसी लॉ फर्म को कानूनी तौर पर सारे कार्य करने के लिए हायर करती हैं और बहुत अच्छा पैसा भी देती हैं, क्योंकि लॉ फर्म में सभी लीगल फील्ड के एक्सपर्ट्स होते हैं, जैसे कि आपके रियल एस्टेट के एक्सपर्ट हो गए, टैक्सेशन एक्सपर्ट हो गए, इस तरह सभी के एक्सपर्ट्स होते हैं। तो दोस्तों, कंपनीज से मिले पैसे से जो लॉ फर्म में लोग होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, उन सभी को बराबर बराबर पैसा बांट दिया जाता है, या जिसका जैसा शेयर होता है या जो सैलरी पर होते हैं उसके आधार पर पैसा दिया जाता है, जो कि बहुत अच्छा पैसा होता है। इसलिए दोस्तों, यदि आप कार्पोरेट लायर बनना चाहते हैं तो आपको लॉ फर्म को ज्वाइन करना होगा। यदि आप चाहें कि कोई लॉ फर्म हमको जॉब दे और सैलरी दे स्टार्टिंग से, तो ऐसा नहीं होगा। Maximum law firms non paid internship कराती हैं। ऐसी इंटर्नशिप को अवश्य ज्वाइन करना चाहिए। कुछ समय सीखने के बाद यही लॉ फर्म्स आपको पेमेंट करना स्टार्ट कर देती हैं। इस प्रकार इंटर्नशिप के माध्यम से लॉ फर्म से जुड़ करके आप फ्यूचर में कार्पोरेट लायर बनकर अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।